दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप जानेंगे कि कैसे आप घर बैठे दो मिनट में अपने मोबाइल फोन का यूज करके एयरटेल पेमेंट बैंक में zero balance account खोल पाएंगे। दोस्तों, वैसे तो हमारे भारत देश में बहुत सारे पेमेंट्स बैंक है, बट अभी हम बात करते हैं टॉप फाइव बैंक के बारे में। सबसे पहले जो बैंक है वो है गाइस एयरटेल पेमेंट बैंक। दूसरे नंबर पर जो आता है वो आता है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक। तीसरे नंबर पर है फिनो पेमेंट्स बैंक और चौथे नंबर पर है यहाँ पर जो है जियो पेमेंट्स बैंक। और अगर हम पांचवें नंबर की बैंक की बात की जाए तो यहां पर है एनएसडीएल पेमेंट्स बैंक। दोस्तों, अगर हम यहां पर कंपेयर करें पांचों बैंक में से तो सबसे पहले नंबर पर आता है भाई एयरटेल पेमेंट्स बैंक। इसका जो सबसे बड़ा रीजन है, इसका जो नेटवर्क है ना पूरे भारत देश में वो बहुत ही मजबूत है, यानी कि इनकी छह लाख से भी ज्यादा यहां पर जो है बैंकिंग पॉइंट्स है। और गाइज इनकी जो सर्विस है ना बहुत ही मजबूत है। तो गाइज यहां पर कभी भी कोई प्रॉब्लम आती है, जैसे कि आपका कभी अगर account फ्रीज हो गया तो उसको आपको अनफ्रीज करवाना है, तो कहीं भी आप जो है नियर बाय जाएंगे तो आपको वहां पर बैंकिंग पॉइंट्स मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको पैसे निकालने हैं तो भी आराम से आप निकाल सकते हैं। तो इस तरह की सर्विस यहां पर इनकी जो है बहुत ही इजीली मिल जाती है। दोस्तों, किसी भी पेमेंट बैंक में account खोलने से पहले आपका ये जानना बहुत जरूरी है कि आखिर ना पेमेंट्स बैंक होते क्या हैं। दोस्तों, नॉर्मली जो हमारे ट्रेडिशनल बैंक account होते हैं ना, उसमें हम जितना मर्जी उतना पैसा जमा कर सकते हैं, डिपॉजिट करा सकते हैं और जितना मर्जी उतना पैसा विड्रॉल कर सकते हैं, यानी कि निकाल सकते हैं, ट्रांसफर कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, जो यहाँ पर जितने भी पेमेंट्स बैंक होते हैं ना, उनमें कुछ लिमिटेशंस होती है। आप मैक्सिमम दो लाख रुपए जो है ट्रांजेक्शन कर सकते हैं पूरे साल में। इसके अलावा आप पर डे यानी कि डेली का आप एक दिन में एक लाख रुपए से ज्यादा की आप जो है ट्रांजेक्शन नहीं कर पाएंगे या विड्रॉल नहीं कर पाएंगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो अब हम बात करते हैं कि कौन-कौन लोग अपना पेमेंट्स बैंक में account खुलवा सकते हैं जिनको ज्यादा फायदा यहां पर देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले है स्टूडेंट्स। अगर आप पढ़ाई करते हैं तो आपके लिए यह account बहुत ही काम का रहेगा। दूसरा है कि अगर आप कम अर्निंग करते हैं, आपकी इनकम कम है, तो आपके लिए भी ये account बहुत ही बढ़िया है। इसके अलावा अगर आपके पास ऑलरेडी बैंक account है, आप चाहते हैं कि सेकेंडरी आपके पास एक account ऐसा होना चाहिए जिसमें आप डेली मरा के खर्चा कर रहे हैं, तो आपको वहां पर जो है उसी account का यूज करना है डेली ट्रांजेक्शन के लिए। जो भी आप छोटी मोटी ट्रांजेक्शन करते हैं तो आप जो है एयरटेल पेमेंट बैंक में account खोल सकते हैं, एज ए सेकेंडरी account आप जो है बना सकते हैं। हालांकि मैं भी इसको सेकेंडरी तौर पर यूज करता हूं, बहुत ही बढ़िया बैंक है। दोस्तों, यहां पर account खोलने से पहले आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि यहां पर आपको क्या-क्या फायदे मिलने वाले हैं और क्या-क्या यहां पर चार्जेस हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि भाई यहां पर इंटरेस्ट कितना मिलता है, ब्याज कितना मिलता है। यहां पर अगर आप एक लाख रुपए तक यहां पर जमा करते हैं तो भाई दो परसेंट आपको, आपको इंटरेस्ट मिलता है। अगर आप एक लाख से ज्यादा अमाउंट यहां पर जमा करते हैं तो आपको सात परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है, ब्याज मिलता है, ठीक है। इसके अलावा मिनिमम बैलेंस यहां पर जीरो है कि यानी कि आपका अगर zero balance भी रहेगा तो भी आपसे कोई चार्जेस नहीं लिया जाएगा। इसके अलावा अगर आप हम नीचे करें यहां पर फीस की बात, तो यहां पर भाई इसका जो account जो है account चार्जेस है सौ रुपए ईयरली लगता है यहां पर। इसके अलावा एनुअल सब्सक्रिप्शन चार्जेस यहां पर सौ रुपए प्लस अठारह परसेंट जीएसटी है। बट गाइज यहां पर एक कंडीशन है कि अगर आप एक जुलाई सन दो के बाद अगर account खुलवाते हैं तो आपसे कोई अलग चार्ज नहीं लिया जाएगा। सभी सभी में यहाँ पर ये चीजें बताई गई है। इसके अलावा यहाँ पर जो है कैश डिपॉजिट बिल्कुल फ्री है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर बाकी चीजें आपको दी गई है, तो इसकी डिटेल्स मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां पर चेक कर लेना। चलिए बात करते हैं कि आपको account कैसे open करना है। सबसे पहले आपको जाना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां पर मैं आपको लिंक दे दूंगा। जैसे आप लिंक पर क्लिक करेंगे इस तरीके से open हो जाएगा। अब यहां पर आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। तो हमने एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया है। अब हम यहां पर इसको open करेंगे। open करते ही आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस खुलकर आएगा। अब दोस्तों आपको यहां पर ना अपना मोबाइल नंबर को एंटर कर लेना है। अब यहां पर दोस्तों बहुत सारे लोग ना कंफ्यूज रहते हैं कि भाई उनके पास ना एयरटेल का कोई मोबाइल नंबर नहीं है। तो मैं आपको बता दूं कि आप किसी भी कंपनी का मोबाइल नंबर यूज कर रहे हो, चाहे आप जियो का कर रहे हो, एयरटेल का, वीआई का या बीएसएनएल कंपनी का, तो भाई आपको ना अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। जरूरी नहीं है कि आपके पास एयरटेल का नंबर हो, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पर गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे। अब आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड, उसको आप एंटर कर लेना। हमारे पास आ चुका है 9423। उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करेंगे। थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना होगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, आप इसको अलाउ करेंगे। दोबारा से परमिशन मांगेगी, उसको भी हम यहाँ पर अलाउ कर लेंगे। अलाउ करने के बाद आप यहाँ पर इस तरीके से होम पेज पर आ जाएंगे। अब आपको यहाँ पर सबसे नीचे लेफ्ट साइड में नजर आएगा मैनेज का एक ऑप्शन है, आप क्लिक करेंगे और सबसे ऊपर आप देखिएगा यहाँ पर एक ऑप्शन है अर्न सेवन परसेंट इंटरेस्ट और यहाँ पर करेंगे open account. जैसे आप क्लिक करेंगे, अब थोड़ा सा वेट करेंगे, अब ना यहाँ पर आपका इस तरीके से जो है खुलकर आ जाएगा। अब एयरटेल मनी वॉलेट, ये बेसिकली एक एयरटेल का वॉलेट है, इसको पहले आपको एक्टिवेट करना होगा। तो उसके लिए आपको सिंपली यहाँ पर अपनी बेसिक डिटेल को फिलअप करना है, अपना first name, last name, date of birth और जो भी आपका एरिया का पिन कोड नंबर है आपके आधार कार्ड पे लिखा रहेगा पीछे। उसके अलावा आप यहाँ पर जो है वैलिडेशन डॉक्यूमेंट, यानी कि आप डॉक्यूमेंट क्या देना चाहते हैं, तो डॉक्यूमेंट में आप अपना Aadhaar card, voter ID card, driving licence, PAN card और पासपोर्ट दे सकते हैं। तो जो भी आप डॉक्यूमेंट दे रहे हैं आप उसको सेलेक्ट करेंगे। तो जैसे हमने आधार कार्ड यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है, अब हम यहाँ पर ना अपना आधार नंबर नीचे एंटर कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे एक बॉक्स नजर आएगा, इसको आप टिक करेंगे और यहाँ पर उसके बाद कर लेंगे कंटिन्यू। अब यहाँ पर आपको बोला जाएगा कि आपको ना चार डिजिट का अपना एक एम पिन सेट करना है, यानी कि मोबाइल पिन सेट करना है, ताकि आप ना जब भी वॉलेट को लॉगिन करो तो उससे पहले आपसे आपका पिन मांगा जाएगा, तभी आप वॉलेट को लॉगिन कर पाएंगे। तो चलिए गाइस हम यहाँ पर अपना एक पिन बना लेते हैं। उसी पिन को आप दोबारा से नीचे भी एंटर कर लेंगे, यानी कि जो पिन आपने ऊपर बनाया था उसको एंटर कर लेंगे और उसके बाद करेंगे डन। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड, उसको एंटर कर लेंगे। एंटर करते ही यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे, इस तरीके से भाई आ जाएगा कॉन्ग्रेचुलेसन KYC रजिस्ट्रेशन सक्सेस। अब यहाँ पर बताया जा रहा है कि अगर आप वॉलेट का यूज करते हैं ना, आपको 9000 की यहाँ पर लिमिट देखने को मिल जाती है। इसके अलावा आपको जो है एक्साइटिंग ऑफर मिलते हैं, कैशबैक भी मिलते हैं अगर आप यहाँ पर एयरटेल का वॉलेट का यूज करते हैं। इसके अलावा आप यहाँ से ना वॉलेट से रिचार्ज कर सकते हैं, बिल पेमेंट कर सकते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं, टिकट बुकिंग भी करा सकते हैं और ये बहुत सारी चीजें। तो आप सिंपली यहाँ पर जो है एक्सप्लोर पर क्लिक करेंगे। तो अभी हम वापस आ चुके हैं होम पेज पर। अब दोस्तों आपको अगर वॉलेट का यूज करना है या वॉलेट में पैसे ऐड करने हैं तो आपको ऊपर दिखेगा व्यू डिटेल्स और यहाँ पर आप जो है चेक करके अपना पिन को एंटर करेंगे और अपना वॉलेट को कंट्रोल भी कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि आपका वॉलेट तो एक्टिवेट हो चुका है, अब आपको account कैसे open करना है। तो नीचे आपको नजर आएगा open bank account का एक ऑप्शन है, आप क्लिक करेंगे। अगर यहाँ पर नहीं आता है तो मोर पर क्लिक करेंगे, कहीं ना कहीं आपको ऑप्शन दिख जाएगा open बैंक account. तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। अब दोस्तों Airtel Payment Bank की क्या क्या यहाँ पर आपको फीचर देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि सेवन परसेंट इंटरेस्ट है, पांच हजार तक का आपको रिचार्ज बिल पेमेंट करने पर कैशबैक मिल जाता है। इसके अलावा zero balance account है, नो मिनिमम बैलेंस रखने की जरूरत है। और यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि अगर आप फिजिकल डेबिट कार्ड लेते हैं, एटीएम कार्ड लेते हैं तो पंद्रह हजार रुपए तक का आपको फायदा मिलता है। थ्री लेवल सेफ्टी यहाँ पर दी गई है, आपका जो मनी है, पैसा है, बिल्कुल सेफ है, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अब आपको यहाँ पर account open करने के लिए दो चीज की जरूरत पड़ती है। सबसे पहली चीज है भाई आपका आधार कार्ड, दूसरा है आपका पैन कार्ड, ठीक है। तो दो चीज होनी जरूरी है। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आप मात्र दो मिनट में एकदम फ्री में बना सकते हैं। कैसे बनाना है ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, बाद में जरूर देखना, ठीक है। तो अभी हमें क्लिक करना है यहाँ पर नीचे open your free account now. जैसे आप क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आप देखो बहुत ही सिंपल process है। अब आपको अपना इस बॉक्स में अपना पैन नंबर को एंटर करना है, जो भी आपका पैन नंबर है। पैन नंबर हमने एंटर कर लिया है। अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको नजर आएगा, क्लिक करेंगे, आपका पैन नंबर आपने एंट-, क्या एंटर किया था वो आपको दिख जाएगा। अब आपको नीचे वाले बॉक्स में अपना आधार नंबर एंटर करना है। चलिए हम आधार नंबर एंटर करते हैं। तो हमने अपना आधार नंबर एंटर कर लिया है। तो गाइज याद रखिएगा, अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट नहीं है तो आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन मिलेगा, don't have these documents. आप चाहे तो इस वाले process को भी फॉलो कर सकते हैं। तो अभी फिलहाल तो हमने अपना एंटर कर लिया पैन नंबर, आधार नंबर। उसके बाद नीचे आपको नजर आएगा एक बॉक्स, क्लिक करेंगे और यहां पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, अब याद रखिएगा यहां पर ना आपको बताया जा रहा है कि आपको ना अपना एक तो ना कंडीशन आपकी लाइटिंग होनी चाहिए, आपके फेस में अच्छे से लाइट आनी चाहिए, ठीक है। तो अभी आपको वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। तो आपको ना इस तरीके से अपने ना पलके झपकानी है, ठीक है, ऐसे बंद करनी खोलनी है, ठीक है। तो हम क्लिक करते हैं गेट स्टार्टेड और इसको परमिशन को अलाउ करेंगे, लोकेशन की परमिशन को, दोबारा से कैमरे की परमिशन को हम यहाँ पर अलाउ करते हैं और यहाँ पर ना हम इस तरीके से करेंगे, देखिए स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट स्टार्ट करने के बाद यहाँ पर जो है पलकें झपकाएंगे, झपका दी हमने और यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। अभी ना हमारा जो है, हमारा जो आधार है, आधार से हमारा डेटाबेस मैच किया जा रहा है, यानी कि हमारा जो फोटो है ना वो मैच किया जा रहा है। बिल्कुल बिल्कुल भाई यहाँ पर आप देखिएगा हमारा आधार का डिटेल्स आ चुका है। अगर आप इसको एडिट भी करना चाहते हैं तो सबसे ऊपर से आप एडिट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो फिलहाल तो भाई हमारी सारी इंफॉर्मेशन बिल्कुल सही है। तो अभी हम करते हैं यहाँ पर बॉक्स को टिक। टिक करने के बाद यहाँ पर करेंगे प्रोसीड। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा आप यहाँ पर वेट करेंगे। अभी ना आपको यहाँ पर अपने डिटेल्स को फिलअप करना होगा, जैसे कि आपकी जो है एडिशनल डिटेल में आप एनुअल इनकम कितनी करते हैं, पूरे साल में आप कितना कमाते हैं। अगर आप जो है ढाई लाख से कम कमाते हैं तो आपको पहला वाले ऑप्शन को चूज करना है। अगर आप ढाई लाख से पांच लाख कमाते हैं तो उसको चूज करेंगे, पांच से दस लाख तो वो, अगर आप दस लाख से ज्यादा कमाते हैं तो भाई आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम करते हैं पांच से दस, ठीक है, हमने सेलेक्ट कर लिया है, अपने हिसाब से देख लेना, ठीक है। अब यहाँ पर जो है मैरिड, आप मैरिड है अनमैरिड है तो मैरिटल स्टेटस में आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। अगर आप अनमैरिड है तो अनमैरिड को सेलेक्ट करेंगे, अगर आप मैरिड हैं तो मैरिड को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर ऑक्यूपेशन यानी कि आप काम क्या करते हैं तो आप क्लिक करेंगे। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप स्टूडेंट को सेलेक्ट करेंगे। अगर आप सैलरीड हैं यानी कि जॉब करते हैं तो जो आपको सैलरीड को सेलेक्ट करना है। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आपको सेलेक्ट करना है, सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेस है, अदर है, तो जो भी आप करते हैं तो आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो अभी हम जो है सेल्फ एम्प्लॉयड है, सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद जो भी आपका जीमेल आईडी है उसको आप यहाँ पर एंटर कर लेंगे बॉक्स पे। इसके अलावा दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि आप क्या फिजिकली डिसेबल्ड है, यानी कि मान के चलो कि आपके हाथ पांव आंख में कोई प्रॉब्लम है, यानी कि फिजिकली तौर पे आप प्रॉब्लम है आपकी बॉडी में, तो आप इसको यस करेंगे। अगर नहीं है तो आप इसको नो रखेंगे। उसके बाद नीचे से करेंगे प्रोसीड। जैसे हम प्रोसीड करेंगे थोड़ा सा आप यहाँ पर वेट करेंगे। अब यहाँ पर ना आपका जो भी नॉमिनी है, जैसे कि आप अपने फादर है, मदर है, अपनी वाइफ को रखना चाहते हैं, अपने बच्चों को रखना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर जो है डिटेल्स को फिलअप करना, जैसे कि पूरा नाम क्या है, उसके बाद जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसको आप कैलेंडर से यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेना। कैलेंडर यहाँ पर आपको दिख जाएगा, तो कैलेंडर से आप इस तरीके से सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद अलावा यहाँ पर जो है रिलेशनशिप क्या है, वाइफ है, हस्बैंड है, फादर है, मदर है, तो आप जो भी यहाँ पर जो है रिलेशन है आप यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर लेना, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि नॉमिनी का जो एड्रेस है ना वो आपका एड्रेस और आपकी नॉमिनी का एड्रेस सेम है, तो अगर सेम है तो यस करेंगे, अगर सेम नहीं है तो आप यहाँ पर जो है अपने नॉमिनी का एड्रेस को फिलअप करेंगे। तो अभी हमारी कंडीशन में बिल्कुल सेम एड्रेस है, जो हमारा आधार पे एड्रेस है वो हमारे वाइफ का भी एड्रेस सेम है, तो हमने यहाँ पर यस कर लिया है। उसके बाद हम करेंगे प्रोसीड। जैसे आप प्रोसीड करेंगे, अब यहाँ पर आपको बोल रहा है कि भाई आप ना यहाँ पर ना एक ऐड मनी कर लो, तो ऐड मनी आप मिनिमम एक रुपए कर सकते हैं, भाई मैक्सिमम आप कितनी भी करो। तो चलिए मैं यहाँ पर दस रुपए कर लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर उसके बाद दस रुपए हमने एंटर कर लिया है। उसके बाद हम करेंगे प्रोसीड पे क्लिक। जैसे आप प्रोसीड करेंगे, अब यहाँ पर आपको जो एक पेमेंट करनी है तो पेमेंट हम पेटीएम से कर लेते हैं, गूगल पे भी है, हालांकि फोन पे भी है, तो हम पे नाउ करेंगे। अब गाइज यहाँ पर ना पेटीएम से आपको यहाँ पर एक रुपए ऐड करना है, तो दस रुपए ऐड करना है। जैसे मैंने यहाँ पर दस रुपए सेलेक्ट किया था तो मैं यहाँ पर पे करता हूँ, पे मैंने कर दिया है। अब वापस मैं आता हूँ एयरटेल में और थोड़ा सा आप वेट करेंगे, यहाँ पर तीन मिनट का टाइम है मैक्सिमम। तो हमने यहाँ पर जो है पेमेंट सक्सेसफुली हमारा complete हो चुका है। अब यहाँ पर ना आपको गाइज यहाँ पर वेरीफाई करना होगा अपने account को, और देखिएगा account हमारा एक्टिवेट हो चुका है और हमारा यहाँ पर जो है एक डेबिट कार्ड मिल चुका है। हालांकि दोस्तों बहुत बार क्या होता है ना, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको यहाँ पर video kyc का भी यहाँ पर ऑप्शन आता है, उनको अपना video kyc complete करना होता है, उसके बाद यहाँ पर जो है उनका account जो है open कर दिया जाता है। देखिए दोस्तों account open होने के बाद ना आपको इस तरीके से यहाँ पर दिखाई देगा कि अगर आपको फिजिकल डेबिट कार्ड चाहिए तो आप यहाँ पर जो है गेट it delivered पे क्लिक करेंगे और जो भी इसका ईयरली चार्ज होता है फिजिकल डेबिट कार्ड का वो आपको पे करना पड़ेगा। और इसके अलावा दोस्तों एक मेरा दोस्त है, उसने video kyc complete करवाई थी, तो देखिएगा यहाँ पर इस तरीके से कॉल कनेक्ट हुआ था और बैंक एग्जीक्यूटिव ने यहाँ पर बेसिक डिटेल को पूछा था और उसके बाद account यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर जो इस तरीके से खुल गया था, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको account open करना है। तो अभी दोस्तों हमारा account open हो चुका है। अब पता करते हैं कि कैसे आपको अपना account नंबर देखना है और जो भी आपका वर्चुअल डेबिट कार्ड है, एटीएम कार्ड है, वो आपको कैसे देखना है। तो सबसे ऊपर आपको लेफ्ट साइड में प्रोफाइल का आइकन नजर आएगा, क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक आइकन है बैंक प्रोफाइल, आप क्लिक करेंगे ऑप्शंस पे। जैसे आप क्लिक करते हैं, हमने अभी दस रुपए ऐड किया था तो दस रुपए का बैलेंस हमारा दिख रहा है, तो आपको बैलेंस के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखो कि आपका बैलेंस आपको यहाँ पर नजर आएगा। इसके अलावा जो भी आपका वर्चुअल डेबिट कार्ड है, एटीएम कार्ड है, वो आपको नीचे यहाँ पर नजर आएगा। तो दोस्तों इसको आप open करेंगे और इसके थ्रू ना आप अपना गूगल पे, फोन पे सब कुछ चालू कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो उस तरीके से आप बहुत ही आसानी से एयरटेल पेमेंट बैंक में zero balance account open कर पाएंगे। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके यार जरूर बताना और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा।